हम लोग देख रहे थे हमारे map making की classes तो फटा फटे स्टार्ट करते हैं आज की discussion स्टार्ट करने से पहले यह हमारे कुछ contact details दिये गया हैं जिसको आप लोग use कर सकते हैं अपने doubts पूशने के लिए इसके लावा हमारे कुछ courses भी available हैं जिसको की आप use कर सकते हैं अपने exam के better preparation के लिए you can also subscribe us for test series and these are the available test series start करते हैं हमारी location यह location हम लोगों ने कल देखा था और कल इसको मैंने दिया था आपको कि आप link करके रखिएगा चली फिर start करते हैं पहली location है किलिक लुक पास फिर इसके बाद है मिंटाका पास देन खुंजरेप पास फिर अगिल पास देन कारा कुरम पास एंड लास में हमारी चांगला पास है फटाफट इसके बारे में पहले locations देखते हैं लोकेशन के बाद फिर हम लोग इसके theory पे आ जाएंगे 30 word पे आ जाएंगे फटाफट देखिए सारी location ही या तो पाकिस्तान अकोपाइट कश्मीर में है या फिर चाइना के पास में है यह सारी की सारी trans himalian range की passes है फटाफट देखते हैं कि location क्योंकि Atlas में आपको location नहीं मिलेगी आपको बनाना पड़ेगा तो देखिए यह हमारा प्यारा भारत और हम लोग फटाफटा जाते हैं इसमें देख लेते हैं क्या कुछ है हमारे पास location तो आप यह हमारे इंडिया में जब आएंगे इंडिया में आने के ब आप पे click pass है फिर उसके बाद से नीचे आजाएंगे मिंटा का पास है फिर इसके बगल में आजाएंगे कुझरेब पास है और यहीं फिर बगल में आजाएंगे mid point पे यहाँ पर आपको कारा कुरम पास दिखेगा और यहीं पर देखिए यह बेसिकली P.O.K. region और पास बना लीजिए तो बेसिकली अगर आप देखेंगे तो यह हमारे इंडिया है अगर तो सारी की सारी लोकेशन आपको टॉप पे मिलेंगी P.O.K. region पे मिलेंगी या फिर P.O.K. और इंडिया के बॉर्डर पे मिल रही होंगी समझ में आ गया क्या है यह है ट्रांसिवाल थी आपने लोकेट किया ही एंडिक पास इस दा हाई माउंटेन पास इन कारा कोरम रेंज बिट्वीन P.O.K. region और जिंग जियांग प्रोविल्स इन दा पिपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना इस पासे वर दा टू में एसस पॉइंट इन अपर हुंजा वैली ऑल्सो कॉल्ड गोजल वैली फ्रम दा नौट तो देखिए आपके लिए हो सकता है नया होगा इन्फॉर्मेशन इसको लिख लीजिए याद कर लीजिए और आगे लगतार इसको यूज करते रहिएगा इसके अलावा मिन्टा का पास अगें दोनों के दोनों सेम ही है किलिक पास को याप के पास वर्दा एसस पॉइंट इन दा अपर हुंजा वैली दा पास इस इन दा माउंटेन रेंज आफ कारकोरम बिट्वीन प्योक एंड पी आर सी सिंग नेक्स्ट आ जाएगा खुंज्रेब पास कुंज्रेम में क्या लिख देंगे कि हाई माउंटेन पास और नदन बॉर पाकिस्तान इंचाइन इट मेंग दा हाइस्ट बॉर्डर एक्रॉस दा वर्ड इस इस दा हाइस पॉइंट ऑन दा कारकोरम रेंज अगीन ठीक है फिर अगिल पास के बारे में आ जाएंगे कारकोरम से जब साउथ में हैं लिखने को आप लिख भी सकते हैं कि इस दा साउथ अन दा कारकोरम पास या फिर हाइ माउंटेन पास अन दा नदर बॉर्डर ऑफ पाकिस्तान इंचाइन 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 इ तो ये हमारे पास basically कारा कोरम पास आ जाएगी जो की इंडिया और चाइना के बीच का बॉर्डर बना जी है आगे बात करें चांगला पास देखिए The pass in Ladakh, it is third highest motorable mountain pass third क्यों क्यों क्योंकि देखिए second one या in fact first one मैं बोलूँगा first one जो होता है, वो हारदूंगला है, highest motorable है second पे दूसरी आ जाती है, third पे हमारी चांगला पास आ जाती है clear, at such world, at such high altitude the region is having strategic location as well as having economic importance क्योंकि इसी पास के थुरू economic trade हमारे ancient time में हुआ करते थे तो यह थी हमारी आज के discussion फटा फट ले लिजे, कल के location के लिए, कल Sunday भी है, आफ दे भी रहता है तो आप लोग इसको locate करिएगा, लिखिएगा इसके बारे में इसमें क्या है, day 11 के लिए मार्सिमिक ला, ठीक है, second है तांगलंग ला, next है खारदूंग ला, फिर बुर्जिल पास जोजिला पास, बारालाशा पास फिर इसके बाद है, शिपकेला पास मानला पास, थागला, लिपुलेगला तो ये बेसिकली आपको हिमालियन रेंज की मैंने आप लोग को बता दी है जमू कश्पीर, उत्राखंड, हिमाच्छ प्रदेश इन तीन इलाके में आपको मिलेगी लोकेट करियेगा, राइट डाउन करियेगा and you can send us to our email और telegram कहीं पर भी आप send कर सकते हैं और अपनी feedback लेग सकते हैं मिलते हैं अपने next video में फिर, तब तक के लिए thank you so much